बिल्कुल, क्योंकि हाँ, दो-चार मांग हैं मैं कोशिश करूँगा एक आद भर सकूँ, ने ने मतलब आपिर गलस समझ रहे हैं, पूरी कर सकूँ, एक गीत मैं आपको सुनाता हूँ, आज सुबह जावेश साब यहाँ थे, और कल भी बहुत सारे लोग आएंगे, अम्राग यहाँ पर थे, फिल्मों में इस समझ अबदावली बदल लएए, अच्छे गीत लौट रहे हैं, एक दोर था कि साहिर साब ने यह शर्त रख दी थी, कि उनका पेमेंट संगीत कार के बराबर होगा, और उनका नाम फिल्म की बिंगनिंग में वहीं आएगा, जब मुजिश लोग आते जाते रहेंगे, तो मैंने एक सिचुवेशन का गीज लिखा, जिन लोगों की सिचुवेशन में रूची हो, वो उसमें धिया, सिचुवेशन ये थी कि जो हीरो है, वो हीरोईन से मिलने के लिए गया है, और उनका मुझे कहा कि इसमें चादनी रात है और उसके बीच की देगे फ्लेट फजया बारे तेरे मंजिल पर तो चादनी नाम की कोई आई सकती रात तो नहीं सकती है, तो सिचुवेशन हुने बताया है कि वो उसकी गोदी में लेटा हुआ है, इसको गीत बनाईए आप, इसे कहते हैं, यहने मीनु देखके मजहादा आगया, ब तो मैं लेकिन इसको अनुभाव करें यह अनुभाव में जाईए इस गीत को और जहां अच्छा लगे मुझे बताते चलिएगा आपकी दाद यह हमारा पारिश्चमिक है बागी तो कुछ पता नहीं है कितना मिलने वाला है और क्या मिलने वाला है और यह चैनल का प्रोग्राम में स्यादा जगणा भी नहीं कर सकते हैं वरना यह पिशेश कुछ और भी बना देंगे एक गीत चुनिएगा और इसे महसूस करेगा कि एक मैं हूँ यहां एक तू है दाद मिले आपकी मैं आपको वहीं ले जाओंगा उसी की गोदी में कि एक मैं हूँ यहां एक तू है सिर्फ सांसों की ही गुफ्टगू है एक मैं हूँ यहां एक तू है एक मैं हूँ यहां एक तू है सिर्फ सांसों की ही गुफ्टगू है पहला बन सुनिए पिक्चर बना रहा हूँ अपने शब्दों से आप तक पहुचेगा चांद के साज पर रोशनी चांद के साज पर रोशनी गीत गाते हुए आ रही है चांद के साज पर रोशनी गीत गाते हुए आ रही है तेरी जुल्फों से च्छनकल वो देखो चांद नी नूर बरसा रही है चांद के साज पर रोशनी गीत गाते हुए आ रही है तेरी जुल्फों से च्छनकल वो देखो चांद नी नूर बरसा रही है अब सबाना मेरे साज अगली लाइन पर वक्त यूँ ही ठहल जाए हमदम वक्त यूँ ही ठहल जाए हमदम दिल को इतनी सी एक आरजू है एक मैं हूँ यहां एक तू है इनका हाल ऐसे हो गया है कि मैं तो गजल सुना के अकीला खड़ा रहा सब अपने अपने चाहने वालों में खो गए एक मैं हूँ यहां यहां सिर्फ छोरी पड़ो प्रक्टिकल के बारे मस सुचो यहां एक तू है सिर्फ सासो की ही गुफ्त तू है कविता इशारा करती है खुल के नहीं कहती है हमारी परवरिश उस दौर में हुई जहां माओं के चहरे पर नहीं टेलीविजन पर भी गूंगट होता था लखडी का कि आजकल तो आप डीपियस जाईए तो बहार बुट्टे वाले से लड़कियां पूस्ती है अंकल यह हैंडल वाला पॉपकॉर्ण कितने का दिया है उनको लगता है यह चुपकाया गया है संस्कृती तेरी से बदल नहीं है सुबही सुबही बहु नीभू चाटे तो यह ना समझें कि शुब समाचार है यह उतकता रात का हैंगोवर ना उत्रा हो के दूर धर्ती के काने पे देखो यार आपकी वाह मिलनी चाहिए अप सुनके दूर धर्ती के काने पे देखो आसमा जूम कर जुक गया है नर्म बाहों के घेरे के बाहर शोर दुनिया का चुप रुक गया है अब जितने जवान लड़के आपर हैं उनके लिए एक लाइन पढ़ रहा हूँ और 24 गंटे में एक बार सरस्वती सिद्ध होती है एक मुख्य मंत्री के प्रदान मंत्री बनने की काम ना कर दी थी बन गया तो इसलिए काम ना कर रहा हूँ ध्यान नखना नर्म बाहों के घेरे के बाहर शोर दुनिया का चुप रुक गया है मेरे ख्वाबों में जो तैरती थी अब सब की तालिया उटनी चाहिए अगली बार मेरे ख्वाबों में जो तैरती थी अब सरा तू वही हूबहू है एक मैं हूँ यहाँ एक तू है एक मैं हूँ यहाँ एक तू है सिर्फ सांसों की ही गुखतू है इस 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 बबना इस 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 बार दोनों आप रुटा कर तालिया बजा के बताएए कि मैं आप कि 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 कि